नमस्कार, तो देखिए आपको पता है PAPER 1 जो है वो 100 नंबर का जो है वो आएगा, तो उसी 100 नंबर को जो है हम यहाँ से कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो हमने स्पेशल सीरीज़ जो है वो चलाई हुई है उत्तीर्ण करके एक, तो इसमें जो है वो आपको हर एक सेक्शन देखने को मिलेगा, चाहे वो नेशनल इंटरनेशनल अफेयर है, चाहे वो जीके है, बेसिक जीके है, चाहे वो HIMACHAL GK भी बीच बीच में इंक्लूड कर देंगे, हिंदी इंग्लिश भी बीच बीच में इसमें इंक्लूड की जाएगी, ताकि हर एक सेक्शन को आप एटलीस्ट टच कर पाएँ और वहाँ से थोड़ी थोड़ी नॉलेज आपको मिल पाए, कहीं से भी आप पीछे ना रहें। और पेपर 2 में अगर आपके नंबर क्लैश करते हैं तो यहाँ पर PAPER 1 में आपके अच्छे नंबर जो हैं वो आ सकें, उसकी जो है हम पूरी पूरी कोशिश अपनी तरफ से कर रहे हैं। और अगर अभी तक आपने फॉर्म फिल नहीं किया तो जल्दी से फॉर्म को भी फिल कर दें, क्योंकि लास्ट में साइट बिजी आती है तो उस टाइम दिक्कत होती है। फिर सबसे पहले क्वेश्चन से देखें, डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। बोलते हैं which country won the 2023 FIFA women's world cup. तो 2023 का फीफा वुमेन वर्ल्ड कप जो है वो किस टीम के द्वारा जो है वो जीता गया है? ये जीता गया है स्पेन टीम के द्वारा। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। 2023 का फीफा का जो वुमेन वर्ल्ड कप हुआ 2023 का, वो जीता गया स्पेन के द्वारा, स्पेन कंट्री ने जीत लिया। अब 2023 का ये कप होस्ट किसके द्वारा किया गया था? तो ये ऑस्ट्रेलिया के द्वारा होस्ट किया गया था। ऑस्ट्रेलिया अकेला नहीं था होस्ट करने वाला, ऑस्ट्रेलिया के साथ न्यूजीलैंड भी जो था वो इसमें साथ में शामिल था जिसने इसको होस्ट किया। तो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड ने इसको होस्ट किया, इसको जीतने वाला स्पेन रहा है। और इसके अलावा आपने ध्यान रखना है कि, कि नेक्स्ट जो फीफा कप होगा वो 2027 में होगा, उसकी बीडिंग अभी हो रही है तो उसका डिसाइड हो जाएगा जल्दी ही कि कौन उसको एग्जैक्टली होस्ट करेगा। और ये तो वुमेन्स की बात हो रही है, मेन का भी जो था वो हुआ था फीफा वर्ल्ड कप, वो 2022 में हुआ था। 2022 में जो हुआ था, 2022 का कतर कंट्री के द्वारा जो था वो होस्ट किया गया था। इन कंट्रीज़ के नाम आपने नोट करने हैं। अगला क्वेश्चन देखें जी, क्या बोलते हैं? बोलते हैं अल्फाबेट एक्स करके है ये, is a new logo of which of the following company. आपको आता होगा क्योंकि बहुत आसान है, ट्विटर। ट्विटर का जो एक पंछी करके होता था ना, पहले एक पंछी ऐसा दिया गया होता था उनका होस्ट करने के लिए, अभी उस पंछी को हटा दिया गया है, वहाँ की जगह ट्विटर का नया लोगो जो है वो एक्स आ गया है। देखना आप न्यूज़पेपर पर भी क्या लिखा आता होता है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स करके वहाँ पर आता है। और अगर आप कहीं और पर देखेंगे, जैसे इंटरनेट पर सर्च कर लेंगे ट्विटर, तो इस तरह से जो है वो लोगो बनकर अब आता है। तो वहाँ से आपको ये चीज़ें क्लियर हो जाती हैं, बड़ी ही ईजी होती हैं। अगर हम ट्विटर की बात करते हैं तो ट्विटर की नई सीईओ सीईओ जो है वो बनी है। ट्विटर की जो नई नई सीईओ बनी है ना, वो कौन सी बनी है, उनका क्या नाम है? तो उनका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, उनका नाम है लिंडा याकारिनो। उनका नाम आपने ध्यान रखना है, LINDA, ये इनका नाम है याकारिनो, इनका नाम आपने ध्यान रखना है कि ये इनका नाम है, ट्विटर की सीईओ है। अच्छा, ट्विटर के जो फाउंडर हैं वो कौन है, चेयरमैन ट्विटर के कौन है, या फिर आप ये कह सकते हैं ट्विटर के चेयरमैन कौन है प्रेजेंट टाइम में, तो ट्विटर के चेयरमैन है एलन मस्क। एलन मस्क के द्वारा ना इस कंपनी को एक्वायर कर लिया गया था, इस कंपनी को ले लिया गया था, खरीद लिया गया था एक तरह से आप कहेंगे। और उसके बाद इन्होंने जो था वो लिंडा याकारिनो को जो था वो ट्विटर का नया सीईओ जो था वो बना दिया था फिर। अच्छा, ट्विटर की स्थापना ना 2006 में की गई थी। छः में जैक डॉर्से के द्वारा ना इसकी स्थापना की गई थी। जैक डॉर्से के साथ और भी थे, परंतु जैक डॉर्से मुख्य रूप से आपने ध्यान रखना है, जो ट्विटर के फाउंडर कहा जाते हैं। 2006 में इसकी स्थापना हुई थी। अब जो गूगल है, जैसे गूगल का मैंने आपको बताया था कि गूगल की जो पेरेंट कंपनी है वो अल्फ़ाबेट है। आपने फेसबुक की भी पेरेंट कंपनी ध्यान रखनी है। फेसबुक की जो पेरेंट पेरेंट कंपनी है उसका नाम है, तो मेटा जो है ना, मेटा फेसबुक की प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म कंपनी है। मेटा भी आपने ध्यान रखना है। पीछे जैसे क्वेश्चन भी बना था कि फेसबुक का नया नाम क्या होगा, मेटा होगा। मेटा ने इसको एक्वायर कर लिया, मेटा जो है वो उसकी पेरेंट कंपनी बन गई। देखो एक बात मैं यहाँ से ना आपको बड़ी बेसिक बता दूँ कि अभी से ना डेली के करंट अफेयर पढ़ना स्टार्ट कर दो, डेली के करंट अफेयर पढ़ना स्टार्ट कर दो। हम भी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जितना ज़्यादा हो सके ना पिछला भी, अगला भी, आने वाला भी, जो सारा कवर करवा दें, परंतु आप डेली करंट अफेयर पढ़ेंगे ना तो इंटरनेशनल नेशनल अफेयर ना आपके बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे। तो डेली करंट अफेयर पढ़ें, न्यूज़पेपर, खासकर न्यूज़पेपर को मिस ना करें। न्यूज़पेपर से बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो हैं वो क्लियर होंगे और पंद्रह नंबर कम नहीं होते हैं। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं which country's kabaddi team has clinched the Asian Asian Games title in 2023। तो बोलते हैं कि किस देश ने कबड्डी टीम में 2023 में एशियाई खेलों का खिताब जो है वो जीता है। तो कबड्डी का जो टाइटल था ना वो 2023 का इंडिया के द्वारा जीता गया है। हमने पहले डिस्कस तो नहीं किया है, शायद नहीं किया है, है ना। कबड्डी में कितने प्लेयर होते हैं, मैंने आपको बताया था कि कबड्डी में ना सात प्लेयर जो हैं वो होते हैं, सात प्लेयर कबड्डी में होते हैं। परंतु वैसे तो ना जो भी दो टीमें बनाई गई होती हैं उसमें बारह बारह मेंबर जो हैं वो होते हैं, परंतु कोर्ट जो कबड्डी का होता है ना, कबड्डी का मैदान आप कह सकते हैं, कोर्ट जो कबड्डी का होता है ना, उसमें एक टाइम में ना सात ही प्लेयर अलाउड होते हैं। ये भी पता होना चाहिए आपको कि एक टाइम में सिर्फ सात ही प्लेयर्स को अलाउड किया जाता है। और वैसे तो आपको पता है स्पीड भी रखा जाता है, प्लेयर्स को रख लिया जाता है, कोई इंजर हो जाए, कुछ हो जाए, उस तरह की दिक्कत आ जाए ना तो और एक्स्ट्रा रखे जाते हैं। तो कबड्डी का आपने ध्यान रखना है कि जब एशियन गेम्स अभी हुई ना, एशियन गेम्स जब हुई, एशियन गेम्स हुई चाइना के हांगझोउ रीजन में, तो वहाँ पर हमारी जो कबड्डी की टीम है महिलाओं की, हिमाचल की जो बेटी थी सिरमौर से, उनके द्वारा उसकी जो था वो अध्यक्षता की गई थी, उनको कैप्टन बनाया गया था, रितु नेगी उनका नाम था, और उनके द्वारा वो टीम को लीड किया गया था और वो भी गोल्ड मेडल जीत के जो है वो एशियन गेम्स में लाई है। मैं बार बार आपको चीज़ों को रिवाइज़ करवाऊंगा, मैं एशियन गेम्स को एक बार फिर से रिवाइज़ करवाऊंगा कि एशियन गेम्स की जो मेडल टैली है वो किस तरह से रही है। एशियन गेम्स की जो मेडल टैली है ना वो बड़ी ही इंटरेस्टिंग देखने को मिली है। इंडिया ना पहले तो काफ़ी सातवें आठवें नंबर पर स्टार्टिंग में चल रहा था, परंतु जब एंडिंग हुई ना तो इंडिया चौथे नंबर पर आकर पहुंच गया था। फोर्थ पोजीशन इंडिया ने जो था वो मेडल टैली में हासिल की है, ये आपने ध्यान रखना है। अच्छा, फोर्थ पोजीशन में किस किस तरह से है, एक तो गोल्ड मेडल है, गोल्ड मेडल के अलावा एक सिल्वर मेडल होता है, सिल्वर के अलावा ब्रॉन्ज होता है। तो इंडिया ने अट्ठाईस गोल्ड मेडल जो था वो जीत कर लाए और अट्ठाईस के अलावा इंडिया ने अठतीस जो था वो सिल्वर मेडल जीत के लाए और इकतालीस इंडिया ने ब्रॉन्ज मेडल जीत के लाए। टोटल इंडिया एक सौ सात मेडल जीत कर ले आया और चौथे नंबर पर जो था वो आ गया।
चाइना जो था वो टोटल 383 मेडल लेकर आया। देखो चाइना कितने आगे है अभी भी जाकर, मतलब तीन गुना ज़्यादा मेडल, तीन से भी ज़्यादा गुना है वैसे तो ये, उतने मेडल जीत कर लाया। चाइना के बाद दूसरे नंबर पर जापान आया, 188 मेडल जापान ने जीते। और साउथ कोरिया आया, साउथ कोरिया ने 190 मेडल जो था वो जीते थे। मैंने बताया था पहले भी कि जो जापान था, जापान ने 52 गोल्ड मेडल जीते थे, इसीलिए जापान दूसरे नंबर पर आ गया। और साउथ कोरिया साउथ कोरिया जो था, साउथ कोरिया ने 42 मेडल गोल्ड जीते थे, तो इसलिए ये तीसरे नंबर पर चला गया। और चौथे नंबर पर अपना देश भारत आ गया, पाँचवें नंबर पर उज्बेकिस्तान जो था वो आ गया, तो वो भी उज्बेकिस्तान भी आपने ध्यान रखना है। इस बार की एशियन गेम्स तो हो गई, अगली बार की एशियन गेम्स कहाँ पर होंगी वो भी तो पता होना चाहिए ना। एशियन एशियन गेम्स जो है वो चार सालों के बाद होती हैं, तो अगले साल की एशियन गेम्स कब होंगी? अगले साल की एशियन गेम्स जो है वो दो हज़ार छब्बीस में होने वाली हैं। और 2026 में जब ये होंगी ना, तो 2026 में कौन सी कंट्री इनको होस्ट करेगी? नगोया में होंगी, नगोया जापान में पड़ता है, तो जापान होस्ट करेगा 2026 की एशियन गेम्स को, ये ध्यान रखना है। और एशियन गेम्स के बारे में जितना बताऊं उतना कम है वैसे तो, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से बन जाएंगे, तो ये मोटे मोटे तौर पर इतना ही ध्यान रखना। बोलते हैं Rajghat is the memorial of which of the following Indian leader. ये किसकी समाधि कहाँ पर है ना, वो भी क्वेश्चन बन जाता है, किसका स्मारक कहाँ पर है। जैसे महात्मा गांधी जी का स्मारक है उसको राजघाट कहते हैं, ऑप्शन बी सही आंसर है। महात्मा गांधी जी के स्मारक को राजघाट कहा जाता है, बिल्कुल सही बात है। आपने ये ध्यान रखना है, गांधी जयंती हुई दो अक्टूबर को, तो गांधी जयंती दो अक्टूबर को ही सभी नेता जो हैं वो वहीं पर जाते हैं, वहीं पर श्रद्धांजलि श्रद्धांजलि जो है वो भेंट करते हैं जाकर, तो ये आपने ध्यान रखना। अच्छा, और कौन कौन से लीडर हैं हमारे पास जिनका मेमोरियल, जिनकी स्मारक आपको याद रखने हैं? बी आर अंबेडकर भी काफ़ी जो था वो फेमस थे, तो चैत्य भूमि करके जो है वो इनका आता है, चैत्य भूमि बहुत बार exam में पूछा गया है। राजेंद्र प्रसाद जो है वो पहले प्रेसिडेंट जो है वो रह चुके हैं, तो महाप्रयाण घाट जो है वो इनके समाधि का नाम है, स्मारक का नाम है। और जवाहरलाल नेहरू हो गए, शांति शांतिवन जो है वो जवाहरलाल नेहरू के स्मारक का घाट है। लाल बहादुर शास्त्री जो दूसरे नंबर पर बने थे, उनका नाम, उनके स्मारक का नाम विजय घाट है। इंदिरा गांधी का शक्ति स्थल है, इंदिरा गांधी का भी बहुत बार exam में पूछा गया है शक्ति स्थल। और राजीव गांधी की बात करें तो उनका वीर भूमि जो है वो आता है। चौधरी चरण सिंह की बात करें तो किसान घाट जो है वो कहा जाता है। ये इनके स्मारक आपने लिख लेने हैं, ये अगर किताब पर नहीं है आपकी। फिर से बोल दूं तो महात्मा गांधी राजघाट, बी आर अंबेडकर चैत्य भूमि, राजेंद्र प्रसाद महा महाप्रयाण घाट और जवाहरलाल नेहरू शांति वन, लाल बहादुर शास्त्री विजय घाट, इंदिरा गांधी शांति स्थल और राजीव गांधी वीर भूमि, चौधरी चरण सिंह किसान घाट, ये आपने ध्यान रखना है। होपफुली आपको पीछे से म्यूजिक की साउंड नहीं आ रही है, क्योंकि दशहरे के सेलिब्रेशन में ना साउंड को ज़्यादा ही कर दिया लोगों ने, तो मेरे तक तो साउंड पहुँच रही है, आप तक ना पहुँचे वही बेटर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हमारे पास बोलते हैं which country has successfully transplanted a womb to women. तो बोलते हैं कि किस देश ने जो है वो महिला में गर्भा गर्भाशय जो है वो सफलतापूर्ण प्रत्यारोपित कर दिया। तो ये यूके कंट्री है, ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। यूके कंट्री है, इस देश में जो है वो महिला में गर्भाशय सफलतापूर्ण जो है वो किया गया है, ट्रांसप्लांट किया गया है, एक तरह से आप कहेंगे वॉम्ब को जो है अब यहाँ से तो कुछ ज़्यादा जानने को नहीं मिलता, परंतु इस तरह के CURRENT AFFAIRS जो है वो उन exam में ज़्यादा आते हैं जो सा-, साइंस की फील्ड से जो है वो मुख्य रूप से होते हैं। जैसे आप मान लीजिए पीजीटी का exam दे रहे हैं, फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, या फिर कुछ और भी साइंस फील्ड में है, केमिस्ट्री होगी और भी साइंस फील्ड हैं जिनका अगर आप दे रहे हैं ना, तो वहाँ पर इस तरह के क्वेश्चन मिल जाते हैं। प्रीवियस ईयर के पेपर को ना एक बार देखा करें ताकि आपको पता चले कि किस तरह के क्वेश्चंस आ चुके हैं, है ना। उन्हीं को देखकर मैं क्वेश्चन यहाँ पर ना बनाने की कोशिश करता हूँ कि उस तरह के क्वेश्चंस बनाए जाएँ ताकि आपको हेल्प मिलती रहे। आगे देखें, आगे क्या बोलते हैं, बोलते हैं Kakrapar atomic power project is being constructed in which state UT. तो वो तो देखें काकरापार जो परमाणु ऊर्जा परियोजना है या फिर संयंत्र है, ये इसका निर्माण जो है वो किस केंद्र शासित या फिर राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में जो है वो किया जा रहा है। तो इसका निर्माण जो है वो गुजरात में किया जा रहा है। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। ये जो एटॉमिक पावर प्रोजेक्ट है ना, पीजीटी में तो हेल्प करेंगे ही, बाकी exam में भी करेंगे। काकरापार जो है ये कहाँ पर है, ये जो है गुजरात में स्थित है और इसके अलावा और भी हैं हमारे पास, जैसे कि तारापुर हो गया। तारापुर कहाँ पर स्थित है, महाराष्ट्र में स्थित है। इसके अलावा हमारे पास काइगा करके हो गया एक, काइगा कहाँ पर स्थित है, ये कर्नाटक में जो है वो स्थित है। काइगा के अलावा जो है एक कुंडाकुलम करके आता है, कुंडाकुलम जो है वो तमिलनाडु में जो है वो स्थित है। और एक नरोरा, नरोरा तो पूछा गया है exam में, नरोरा कहाँ पर स्थित है, ये उत्तर प्रदेश में जो है वो स्थित है। तो ये आपने एटॉमिक पावर स्टेशन जो है वो ध्यान रखना है, या फिर न्यूक्लियर पावर प्लांट्स आप कह सकते हैं, इनको आपने ध्यान रखना है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और exam में पूछे जाते हैं। हमने मेन मेन तो हमने रिवाइज कर ही लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है, बोलते हैं which institution released the gender gap report 2023। तो कुछ भी रिपोर्ट आप कहीं पर भी पढ़ लेते हैं अभी भी CURRENT AFFAIRS में, तो उसको जल्दी से नोट करना होता है क्योंकि वो भी इंपॉर्टेंट होती है। ये जो जेंडर गैप रिपोर्ट होती है ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी की जाती है, डब्ल्यू ई एफ इसको कहा जाता है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ये पूरा नाम हो गया। अब इसमें इंडिया का क्या रैंक रहा, जब भी कोई रिपोर्ट आती है तो उसमें इंडिया का रैंक ज़रूर देखें। जेंडर गैप रिपोर्ट जो 2023 की निकली, इसमें क्या हुआ, इसमें वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा निकाली गई और इंडिया 127th पोजीशन पर जो था वो आया आउट ऑफ 146 कंट्रीज। एक सौ छियालीस टोटल कंट्रीज थी, इंडिया का रैंक 127 रहा। अगर हम बात करते हैं कि कौन सी कंट्री ऐसी है जो जेंडर इक्वल कंट्री है, जहां पर जेंडर इक्वलिटी सबसे ज़्यादा है, तो वो है आइसलैंड करके। आइसलैंड कंट्री का नाम अब आपने यहाँ से ध्यान रखना है कि Iceland most gender equal country जो है वो आती है। और हमारे जो नेबर जैसे कि पाकिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश हो गया, नेपाल हो गया, चाइना हो गया, इनका रैंक क्या रहा है वो भी पूछा जाता है exam में। बांग्लादेश का रैंक आपने 59 ध्यान रख लेना है, पाकिस्तान का रैंक 142 है, चाइना का रैंक 107 है। और चाइना के अलावा अगर हम नेपाल की बात करते हैं तो नेपाल का रैंक जो है वो 116 जो है वो आता है। तो ये जो है वो अलग-अलग कंट्रीज़ के रैंक हैं, इन रैंकों को भी ध्यान रखें आप।
अब हमने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम पढ़ा है तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम कौन कौन सी रिपोर्ट्स को जो है वो जारी करता है। एक तो आपने पढ़ लिया ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट, ये जो है वो इसके द्वारा जारी किया जाता है। आपने ध्यान रखना है ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स भी होता है, वो भी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ही जो है वो जारी करता है। ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट होती है, ये भी जो है इसी के द्वारा जारी की जाती है, इकोनॉमिक फोरम के द्वारा ही। एक travel and tourism competitiveness report होती है, वो भी जो है वो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ही जारी करता है। एक बार फिर से सुन लें, ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट हो गया वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा, ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट हो गया वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा, ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट हो गया वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा, travel and tourism competitive report हो गया, ये भी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी की जाती है। अब ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की स्थापना कब हुई थी? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की स्थापना 1971 में जो था वो हुई थी। इसका हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पर स्थित है, ये भी एक नंबर का क्वेश्चन बनता है। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का हेडक्वार्टर जो है वो स्विट्ज़रलैंड में जो है वो आता है, तो स्विट्ज़रलैंड कंट्री का नाम ध्यान रखें। तो सारा ही लगभग यहाँ से कवर हो गया, रहना नहीं चाहिए कुछ। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं यहाँ पर बोलते हैं Parker solar probe is associated with which country. Parker solar probe जो है वो कौन सी कंट्री से संबंधित है? तो ये यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका से संबंधित है, ऑप्शन ए सही आंसर है। क्वेश्चन पूछने का एक और तरीका भी हो सकता है, पार्कर सोलर प्रोब जो है वो कौन सी कंट्री का कंट्री का है? तो यूएसए का है। कौन सी स्पेस एजेंसी का है? अलग अलग स्पेस एजेंसीज दे देंगे, हर एक कंट्री की अपने स्पेस एजेंसी होते हैं। तो ये नासा का है, ये आपने ध्यान रखना है कि नासा का ये है। इसरो का भी जैसे आदित्य एल वन करके अभी हमारा एक मिशन जो है वो सूरज के ऊपर गया है, तो पूछा जाता है कि एल वन किसके लिए स्टैंड करता है। एल वन करके वहाँ पर लिखा गया है, तो एल वन का एल वन किसके लिए स्टैंड करता है? तो एल वन स्टैंड करता है लैंग्वेज पॉइंट के लिए, ठीक है, L A N G R A N G E, ये भी एक नंबर का क्वेश्चन बनता है, लैंग्वेज पॉइंट के लिए स्टैंड करता है। और आपने ध्यान रखना है कि सूर्य की किरणें जो हैं वो कितना टाइम लगाती हैं पृथ्वी तक पहुंचने के लिए। सूर्य की किरणों के द्वारा जो टाइम लिया जाता है वो आठ मिनट लिए जाते हैं। अगर हम एग्जैक्टली बात करें तो आठ मिनट बीस सेकंड जो है वो लिए जाते हैं सूर्य की किरणों के द्वारा यहाँ तक पहुँचने के लिए। कई बार सेकंड्स में ही पूछ लिया जाता है, तो आठ मिनट मतलब सिक्सटी सेकंड, यानी कि फोर एट्टी आप सेकंड मान के चलिए, प्लस ट्वेंटी और कर लीजिए, पाँच सौ सेकंड जो है ये पूरे ले लेता है यहाँ तक पहुँचने के लिए। तो सेकंड्स में भी कन्वर्ट करना आना चाहिए। अभी चंद्रयान थ्री लॉन्च किया गया था, कब लॉन्च किया गया था? चौदह जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया, ठीक है। चंद्रयान थ्री चौदह जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया। आदित्य एल वन कब लॉन्च किया गया, ये भी तो पता होना चाहिए कि आदित्य एल वन कौन सी डेट को एग्जैक्टली लॉन्च किया गया। तो ये सेकेंड ऑफ सितंबर 2023 के लिए जो था वो लॉन्च किया गया। अभी इसरो जो है वो गगनयान की तैयारी में भी जो है वो लगा हुआ है, इसरो गगनयान की तैयारी में लगा हुआ है। तो गगनयान आपको जब भी देखे, देखने को मिलेगा वो भी क्वेश्चन बनेगा। आगे क्या बोलते हैं, which country won the men's hockey world cup 2023 in Bhubaneswaram. तो मेंस का जो वर्ल्ड, जो हॉकी वर्ल्ड कप हुआ 2023 का, वो भुवनेश्वरम में हुआ, यानी कि उड़ीसा में जो था वो हुआ। बोलते हैं कौन सी कंट्री के द्वारा ये जीता गया।
तो ये जर्मनी यहाँ पर विनर के रूप में सामने आया और जर्मनी ने जो था वो किसको हराया? जर्मनी ने जो था वो बेल्जियम को जो था वो हराया। बेल्जियम को हराकर जो था ये विनर बना। तीसरे नंबर पर कौन रहा? तीसरे नंबर पर जो था वो नीदरलैंड कंट्री जो था वो यहाँ पर रही। और 2023 का मेंस जो हॉकी वर्ल्ड कप है वो किसके द्वारा होस्ट किया गया? इंडिया के द्वारा होस्ट किया गया, उड़ीसा में किया गया, भुवनेश्वरम में किया गया, ये आपने ध्यान रखना है। पूछा लिया जाता है कि कलिंगा स्टेडियम कहाँ पर स्थित है, तो कलिंगा स्टेडियम जो है वो भुवनेश्वरम में स्थित है, भुवनेश्वरम उड़ीसा में जो है वो पड़ता है। अगला जो है वो हॉकी का वर्ल्ड कप कब होगा? अब देखो इसके बाद 2026 में जो है ये कब होगा। 2026 में कौन सी कंट्री इसको होस्ट, होस्ट करेगी? तो बेल्जियम और नीदरलैंड ये दोनों जो है वो इसको होस्ट करेंगी। कौन सी? बेल्जियम हो गया और नीदरलैंड हो गया, ये दोनों ही इसको होस्ट करेंगी, ये आपने ध्यान रखना है। तो बेल्जियम नीदरलैंड का भी हो गया। यहाँ से अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोलते हैं Ragini is a popular form of folk song belonging to which state. तो बोलते हैं कि रागिनी किस राज्य से संबंधित एक प्रसिद्ध लोकगीत है। रागिनी की अगर हम बात करते हैं ना तो रागिनी हरियाणा से जो है वो जुड़ा हुआ है। ऑप्शन सी सही आंसर है। हमारे देखो जितने भी स्टेट्स हैं, मैक्सिमम स्टेट्स में जो है वो अपने अपने जो है वो इंपॉर्टेंट फोक सॉन्ग्स वहाँ के आते हैं, फोक डांसेस वहाँ के आते हैं, तो वो भी नोट करते रहना है। हरियाणा का हो गया रागिनी। एक आप रॉफ करके पढ़ते हैं, आर ए यू एफ, वो कहाँ का आता है? वो जम्मू कश्मीर का जो है वो आता है। रॉफ ध्यान रखना है। इसी तरह इंपॉर्टेंट डांसेस, इंपॉर्टेंट सॉन्ग्स आपने ध्यान रखना है। बीहू डांस कहाँ पर परफॉर्म किया जाता है? असम में जो है वो परफॉर्म किया जाता है। आपने कुचिपुड़ी ध्यान रखना है, आंध्र प्रदेश में परफॉर्म किया जाता है कुचिपुड़ी। गरबा तो पता है आपको, गुजरात में जो है वो परफॉर्म किया जाता है। कथक कली जो है ना वो केरला का मुख्य है। केरला में कथकली और मोहिनीअट्टम देखने को जो है वो मिल जाते हैं, ये दोनों ही जो है वो इम्पोर्टेंट है। राजस्थान का झूमर हो गया, घूम झूमर हो गया, ये आपने ध्यान रखना है। रॉफ तो आपने पढ़ ही लिया। नाट्य अपने हिमाचल प्रदेश की रहती है। बड़ा ही बेसिक किसी को पूछना है तो वो पूछ लेता है जट जाटिन कहाँ का है, इसको लेकर कंफ्यूज रहता है तो ये बिहार का है, पंजाब को लेकर कंफ्यूज ना हो, ये बिहार का जो है वो देखने को हमें मिलता है। क्वेश्चंस चाहे हम कम डिस्कस करते होंगे, परंतु हम जो डिटेल में डिस्कस करते हैं ना उन पॉइंट्स को नोट किया करें, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि क्वेश्चन टू क्वेश्चन ही exam में पूछा जाए। जो इंपॉर्टेंट डिटेल में डिस्कशन होती है ना वो 80% चांसेस होते हैं कि वहाँ से क्वेश्चन exam में बनेगा। अब अगला देखो हिंदी का क्वेश्चन यहाँ पर आ गया। अब हम हिंदी के क्वेश्चन भी इस सीरीज़ में डिस्कस किया करेंगे, इंग्लिश के भी जो है वो धीरे धीरे यहाँ पर ऐड किए जाएंगे। अगर तो देखो आपको चाहिए फुल लेंथ TEST SERIES, तो हमने पीजीटी के लिए फुल लेंथ TEST SERIES चला दी है। आप हमें मेल भी कर सकते हैं, अगर आप मेल नहीं करना चाहते तो आप जो है वो लिंक दिया गया है पेमेंट वहाँ से कर सकते हैं, परंतु यूपीआई का मेथड ऑप्शन जो वहाँ पर आता है वहाँ से पेमेंट मत करना, कार्ड से ही पेमेंट करना। यूपीआई से करनी है तो हमें मेल करना, हम आपको यूपीआई नंबर जो है वो दे देंगे, तो आप यूपीआई की पेमेंट वहाँ से ईजिली कर पाएंगे। ये TEST SERIES का शेड्यूल्ड वे में है, बड़ी ही अच्छे तरीके में शेड्यूल्ड वे में चलेगी, तो बड़ी अच्छी तैयारी आपकी हो जाएगी।
बोलते हैं आशीर्वाद का संधि विच्छेद क्या है, ये सबसे पहले क्वेश्चन में पूछा गया है। आशीर्वाद का संधि विच्छेद होता है आशी और आशी को दो विसर्गें होती हैं लास्ट में, उसके बाद वाद आता है, इस तरह से लिखा जाता है आशीर्वाद का संधि विच्छेद। एक exam में ना शायद एलाइड का था या एच का था, वहाँ पर पूछा गया था कि आशीर्वाद लिखते कैसे हैं। तो आशीर्वाद इस तरह से लिखा जाता है, ये आपने ध्यान रखना है, इस तरह से आशीर्वाद जो है वो लिखा जाता है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि कौन सा अक्षर जो है वो किस तरह से लिखा जाता है, करेक्शन में जो है ये आ जाता है। अगला देखें, अगले में बोलते हैं यहाँ पर थोड़ा बहुत में जो है वो इनमें से कौन सा समास है। तो थोड़ा बहुत में जो है वो कौन सा समास आता है, अव्यय भाव आता है क्या वैकल्पिक द्वंद्व आता है, क्या समाहार द्वंद्व आता है। तो वैकल्पिक द्वंद्व करके जो है वो इसमें समास आता है। अगर तो मान लो कि आपके पास वैकल्पिक द्वंद्व ऑप्शन में दिया है तो वही सही आंसर होगा, अदरवाइज द्वंद्व समास भी जो है वो सही आंसर हो जाएगा अगर सिर्फ और सिर्फ द्वंद्व ही ऑप्शन में दिया है, वैकल्पिक द्वंद्व ऑप्शन में नहीं दिया गया है। अब देखो द्वंद्व समास जो होता है ना उसको वो कौन सा समास होता है। द्वंद्व समास वो समास होता है जिसमें दोनों पद जो है वो प्रधान होते हैं। जैसे कि कौन कौन से एग्जाम्पल आपके आ गए आपके पास, अन्न और जल। अन्न और जल जो है वो कौन सा समास है, ये द्वंद्व समास में आ जाता है क्योंकि अन्न भी है इसमें और जल भी है, दोनों ही प्रधान है। अपना और पराया, अपना और पराया भी जो है वो द्वंद्व समास का एग्जाम्पल जो है वो आ जाता है। भाई और बहन हो गया, राजा रानी हो गया, दुख सुख हो गया, दिन रात हो गया, माता पिता हो गया, राजा प्रजा हो गया, ये सारे द्वंद्व समास के जो है वो एग्जाम्पल हमारे पास आ जाते हैं। और अव्ययीभाव समास पूछा जाए तो अव्ययीभाव में आ जाता है प्रतिदिन करके आ जाता है, निसंदेह हो गया, प्रतिदिन हो गया, अमरण हो गया, भरपूर हो गया, रात भर हो गया, पेट भर हो गया, ये जो है वो अव्ययीभाव में आ जाते हैं। अव्ययीभाव में क्या होता है ना, अव्ययीभाव समास में पहला पद प्रधान होता है और वह अव्यय भी जो है वो होता है। जैसे कि प्रतिदिन, प्रतिदिन में जो है वो प्रतिदिन जो है ये इसमें क्या है, पहला पद जो है वो प्रधान भी है और अव्यय भी जो है वो इसमें पहला पद आता है। भरपेट हो गया, रात भर हो गया, निसंदेह हो गया, ये सारे जो हैं वो इसके एग्जाम्पल आते हैं अव्ययीभाव समास के। अच्छा, आप मुझे कमेंट करके बताइए कि चौराहा, चौराहा जो है वो कौन से समास का एग्जाम्पल है, चौराहा कौन से समास का एग्जाम्पल है, ये आप जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। तैयारी कर रहे हैं तो डेफिनेटली पढ़ा भी होगा। इसका जो लास्ट एडिशन, पहले वाला एडिशन था ना, इससे पहले वाला एडिशन, वो तो उसकी पीडीएफ मैंने आपको प्रोवाइड करवा दी थी। इसकी पीडीएफ में मैं आपको TELEGRAM पर सेंड कर दूंगा। एक क्वेश्चन देखें, परंतु उससे पहले एक छोटा सा डाउट है, क्वेश्चन है एक छोटा सा, उसको मैं क्लियर कर देता हूँ। क्वेश्चन हमने पिछले कल डिस्कस किया था, सेंट्रल लेदर रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है वो कहाँ पर स्थित है। तो आपने क्या ध्यान रखना है कि ये जो central leather L E A T H E R research और इंस्टीट्यूट करके ये चेन्नई में जो है वो स्थित है। ये क्वेश्चन बन सकता है exam में, तो इसको नोट करना है। और आपने क्वेश्चन जो आपके लिए है बोलते हैं who was the prime minister of India when the in जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी थी 1991 की उसको लॉन्च किया गया था। तो बोलते हैं 1991 की औद्योगिक नीति शुरू करने वाला जो प्रधानमंत्री थे वो कौन थे जिनके कार्यकाल के दौरान ये हुई थी 1991 में। मैंने इससे पहली वाली जो एडिशन थी ना उसमें डिटेल से आपको समझाया था कि किसके कार्यकाल के दौरान लॉन्च की गई थी, क्या हुआ था।
एलाइड की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है तब भी आप हमें मेल कर सकते हैं और लिंक भी दिया गया है, परंतु मैंने कहा है कि यूपीआई ट्रांजैक्शन को अवॉइड करें। अगर यूपीआई से हमें नंबर पर करना है तब हम आपको नंबर प्रोवाइड करवा देंगे। और TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए TELEGRAM से at the rate all exam thirty one करके सर्च करना, TELEGRAM चैनल मिल जाएगा। यहाँ पर आपको हर एक इंपॉर्टेंट जानकारी दे दी जाती है जो exam में आपकी सहायता जो है वो करती है। exam में जहाँ पर आपको कोई भी नोटिफिकेशन आती है, कोई भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं, वो सारे वहाँ पर क्लियर हो जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.